नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज की इस एपिसोड में Ireda स्टॉक को डिस्कस करेंगे। Ireda स्टॉक देखेंगे तो आज 10 परसेंट के तेजी पे ट्रेड कर रहा है। चूंकि ये स्टॉक 32 की लिस्टिंग थी, यहाँ से 310 के लेवल्स को टच करे, अप्रोक्सीमेटली 10x return रहा। फिर यहाँ से लगभग 22 परसेंट गिरा और स्टॉक ने लगभग 238 तक के लेवल्स बनाए। वहां से अगेन 10 परसेंट की तेजी दिखी तो लोगों को क्या लग रहा है कि क्या ये सस्टेनेबल है, क्या ये ट्रेंड सस्टेन ऊपर करेगा या न्यूज के कारण आया और फिर नीचे चला जाएगा, ऐसे आपके भी क्वेरी रहे होंगे। तो एपिसोड में आगे बढ़ें इससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन करें, वीडियो पसंद आए तो दोस्तों में शेयर करें। ब्लाइंडली किसी को नहीं फॉलो करना है, मुझे भी नहीं फॉलो करना है, किसी को पैसा नहीं देना है, किसी ऐसे ग्रुप में नहीं जुड़ना है या जुड़ जाने के बाद भी उसके सजेशंस अगर आप रीचेक करें आपको बेहतर हो तभी फॉलो करें। ब्लाइंडली तो बिल्कुल फॉलो नहीं करना है, बाजार में किसी पे ट्रस्ट नहीं करना है। यहाँ Ireda स्टॉक में सेवन परसेंट का अपसाइड दिखा था और ये अपसाइड के कारण क्या रहे, कंपनी ने 4500 करोड़ के fund raise twenty अगस्त को बोर्ड मीटिंग करेगी, या तो क्यूआईपी के थ्रू या तो राइट इशू के थ्रू या इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर के थ्रू, जो भी अलग अलग माध्यम से हो सकता है कि कंपनी fund raise करेगी forty five forty five hundred crore का। यहाँ देखेंगे share of green financing Indian renewable energy surge ten percent, seven नहीं टेन परसेंट, जब फोर्टी फाइव हंड्रेड या तो क्यूआईबी के थ्रू या राइट इशू या अदर जो भी माध्यम है, जो भी तरीके हैं, वहां से fund raise करेगी। दस पच्चीस ए एम में ट्वेंटी नाइन्थ अगस्त को मीटिंग है और इस मीटिंग को लेकर के ही ये fund raise होते हुए दिखा है। मिनी रत्न उपाधि अभी ही हमने कंपनी को मिलते हुए दिखा और मुझे लगता है कि थोड़ा इस समय कॉशन बरतना चाहिए। रिसेंट की जो डिलीवरी है वो तो बेटर है, बट ट्रेंड जो है वो थोड़ा मिसिंग था, लेकिन आज की तेजी के बाद रिकवर होते हुए दिखा है। अपडेट में देखेंगे तो एक यही अपडेट है जो fund raise को लेकर के सर्कुलर कंपनी ने जारी करें। आज का वॉल्यूम सिक्स करोड़, रिसेंट का वॉल्यूम जो है लेस देन वन करोड़ हुआ करता था। कितना हुआ करता था? लगभग वन करोड़। आज सिक्स टाइम वॉल्यूम breakout हुआ है। टेक्निकली देखेंगे तो स्टॉक ने एक सपोर्ट को यहाँ देखेंगे, एक सपोर्ट पे कंसोलिडेट करा, breakout करा। अब इसका रेजिस्टेंस सॉरी 272 और 282 होगा। तो शॉर्ट टर्म ट्रेडर का तो ये target होना चाहिए, और अगर 282 के ऊपर की वीकली क्लोजिंग हो फिर ऑल टाइम हाई और कंटिन्यू 420 500 भी दिख सकता है। तो क्वेश्चन मार्क है कि 500 दिखेगा, अगर आप three month to two year रुकेंगे तो दिख सकता है, लेकिन अगर आप दो चार पाँच सात दस दिन के लिए हैं कि मैं दस दिन में बड़ा पैसा बना लूं तो थोड़ा सावधानी बरतनी चाहिए, क्योंकि इस प्रकार के जब भी डाउन ट्रेंड होते हैं तो ऊपर से रिट्रेसमेंट होता है, फिर ये लोअर लो जैसा ट्रेंड में जाता है। ऐसे हमने हिस्टोरिकल कई चार्ट देखे हैं। तो बिल्कुल अपने ज्ञान को खोल करके ट्रेड करेंगे, जो आपको बेहतर लगे वही करें। हालांकि शॉर्ट टर्म में इसने जो एक ट्रेंड लाइन था यहाँ देखें, ऊपर से जो ट्रेंड लाइन था उस ट्रेंड लाइन को ब्रेकआउट करा, सपोर्ट पे रिट्रेस करा, तो प्रोबेबिलिटी इसीलिए ये target तक का है। इसके ऊपर की वीकली क्लोजिंग फिर एक नए ट्रेंड श्योरली दिखा सकता है। और वीकनेस जब तक 235 के नीचे नहीं है, ओवरऑल ट्रेंड स्ट्रांग है।